गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के बारे में चर्चा करेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में भी हमने उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की बेसिक जानकारी ली थी और इस वीडियो में हम इस महाद्वीप से संबंधित मरुस्थलों और स्थलाकृतियों, नदियों के बारे में और खनिजों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो सबसे पहले तो ये देखो कि आपके सामने ये मैप है, ये उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का है। इसमें प्रमुख चार पांच देश हैं, जैसे कनाडा है, यूएसए है, मैक्सिको है, जमैका है, क्यूबा है। ये पांच चार देश जो हैं वो बड़े हैं और प्रमुख देश हैं। और इसमें दो चार पर्वत श्रेणियां हैं जो प्रमुख श्रेणियां हैं, जैसे अल्पेशियन पर्वत है, रॉकी पर्वत है, मैकेंजी पर्वत है, अलास्का श्रेणी है, सिएरा मांद्रे है। तो ये प्रमुख पर्वत हैं। अब ये आपको काले रंग का जो पर्वत दिखाई दे रहा है ये कार्डिलेरा है, ठीक है, पश्चिमी कार्डिलेरा इसको बोलते हैं, क्योंकि इसमें अनेक प्रकार की अनेक युगों में निर्मित पर्वत श्रेणियां शामिल हैं। तो ये अलास्का से शुरू होता है और दक्षिण में पनामा तक चला जाता है। लेकिन आगे इसको मैंने दिखाया नहीं क्योंकि बीच में ये जो मरुस्थल हैं ये मेरे को दिखाने थे, इस वजह से मैंने इनको आगे नहीं दिखाया। तो आपके समझने के लिए यही काफ़ी है कि अलास्का से शुरू होता है और पनामा तक चलता है और इसमें अनेक प्रकार की पर्वत श्रेणियां हैं, ठीक है। तो इस पर्वत में एक श्रेणी है अलास्का श्रेणी, उसकी जो चोटी है मैकिनले, वो इस महाद्वीप की सर्वोच्च चोटी है। और इस महाद्वीप की प्रमुख पर्वत श्रेणी पूछे तो रॉकी है। सर्वोच्च चोटी मैकिनले अलास्का श्रेणी में और प्रमुख पर्वत श्रेणी रॉकी, ठीक है। और ये जो मैकेंजी पर्वत है ये कनाडा की प्रमुख पर्वत श्रेणी है। जैसे कि आपको पता है मैकेंजी नदी कनाडा की सबसे लंबी नदी है, तो वैसे ही मैकेंजी पर्वत श्रेणी भी कनाडा की प्रमुख पर्वत श्रेणी है, ठीक है। इस पर्वत में यानी कि कार्डिलेरा में कई पर्वत हैं जो अपनी विस्तार की दृष्टि से कुछ बड़े हैं और कुछ छोटे हैं। इनका विस्तार उत्तर से दक्षिण होने की वजह से सागरीय हवाओं से वर्षा इसके पश्चिमी तट पर ही हो जाती है और पूर्वी तट जो है वो वृष्टि छाया प्रदेश में आ जाता है। जैसे ये जो एरिया है ये वृष्टि छाया प्रदेश में आ जाता है। इस वजह से यहाँ एक ये मैंने पिंक कलर में दिखाया है, ये ग्रेट बेसिन है जो सूखा रह जाता है, ठीक है। तो ग्रेट बेसिन की एक खास विशेषता है ये शुष्क क्षेत्र है, ठीक है।
इसके दक्षिण में एरिजोना का क्या है, मरुस्थल है और इसी में मर्त घाटी है ये, और इस महाद्वीप का सर्वोच्च तापमान मर्त घाटी में ही मिलता है। यहीं पर इस महाद्वीप की यानी कि यू अमेरिका में जो ग्रेट साल्ट लेक है वो भी यहीं पर है, जिसकी लवणता 220 प्रति हज़ार लीटर है, प्रति हज़ार ग्राम है। एक किलो यानी कि एक लीटर पानी में कितनी लवणता है इस झील में, 220 की है। ठीक है, तो यहाँ पर सियरा नेवादा है जो अमेरिका यानी कि यूएसए का पर्वत है। सियरा माद्रे जो है वो मेक्सिको का प्रमुख पर्वत है और सोनोरन मरुस्थल जो है वो है मैक्सिको में। और यूएसए में दो मरुस्थल हैं, मोजेव मरुस्थल कैलिफोर्निया प्रांत में है और एरिजोना। ठीक है, तो ये चार प्रमुख मरुस्थल हैं जो दो संयुक्त राज्य अमेरिका में आते हैं, मोजेव और एरिजोना, है ना, और सोनोरन जो है वो है मैक्सिको में। ठीक है, यहीं पर कोलोराडो का पठार है। पठार आपको पता है खनिज पदार्थों के भंडार होते हैं, तो कोलोराडो का पठार यहाँ है और ये कोलोराडो नदी बहती है इस पठार से होके, जो दुनिया का सबसे गहरा कैनियन बनाती है, ग्रैंड कैनियन जिसको बोलते हैं, यानी कि दुनिया का सबसे गहरा कैनियन है ये ग्रैंड कैनियन जो कोलोराडो नदी बनाती है। अब देखो इसके पूर्व में चलते हैं तो रॉकी पर्वत की श्रेणी आती है। ठीक है, रॉकी पर्वत श्रेणी के पूर्व में चलते हैं तो यहाँ एक शुष्क क्षेत्र आता है जिसमें पशुपालन होता है और मांस के लिए पशुओं को पाला जाता है। इसके और पूर्व में चलते हैं तो ग्रेट लेक का क्षेत्र आता है। ये जो क्षेत्र है ये गेहूं उत्पादन और दुधारू पशुओं के दुधारू पशुओं को पाला जाता है और पशुपालन और कृषि यहाँ की मुख्य विशेषता है। ये ग्रेट लेक के चारों तरफ है ये क्षेत्र, कनाडा और यूएसए में आता है, जो दुधारू पशुओं का पालन होता है और ये शुष्क क्षेत्र है। यहाँ पर मांस के लिए पशुओं को पाला जाता है, जैसे सुअर पाले जाते हैं, मुर्गी पाली जाती हैं, गायें पाली जाती हैं, गोवंश बहुत पाला जाता है मांस के लिए। ठीक है, तो ये जो ग्रेट लेक का क्षेत्र है ये गेहूं के लिए भी प्रसिद्ध है। प्रेरी क्षेत्र भी बोलते हैं इस क्षेत्र को इधर, और ये प्रेरी क्षेत्र जो है वो कृषि के लिए, गेहूं की कृषि के लिए प्रसिद्ध है। और गेहूं की कृषि के दक्षिण में मक्का पेटी आती है और मक्का पेटी के दक्षिण में कपास की पेटी आती है, यानी कि यहाँ पर कपास बहुत ज़्यादा होती है, यहाँ मक्का बहुत ज़्यादा होती है और यहाँ पे गेहूँ होता है। ठीक है, ये क्षेत्र जो है वो वसंत काल में गेहूं उगाया जाता है यहाँ पे, और ये जो क्षेत्र है यहाँ पर शीतकाल में गेहूं उगाया जाता है। तो अमेरिका महाद्वीप में दो ऋतुओं में गेहूं की फसल होती है। यहाँ का गेहूं मुख्य खाद्यान्न और फसल है। ये जो अटलांटिक तट पे दो तीन वो है प्रांत हैं, इसके राज्य हैं, जैसे वाशिंगटन डीसी जिस पे इसकी राजधानी है यूएसए की, और बोस्टन है, बोस्टन टी पार्टी नाम सुना होगा, इतिहास में बहुत आता है वो, और बाल्टीमोर, ये तीन चार राज्य हैं जिनको आर्थिक हृदय स्थल कहा जाता है। ठीक है, इसी तट पे एक पर्वत श्रेणी है जिसका नाम है अल्पेशियन पर्वत श्रेणी। ये इस महाद्वीप की सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी है। ठीक है, और ये हडसन की खाड़ी है और हडसन की खाड़ी के पूर्व में और कुछ भाग दक्षिण में भी आता है। ये जो क्षेत्र है ये है कनेडियन शील्ड, यानी कि लारेशियन शील्ड बोलते हैं इसको। ये इस महाद्वीप का सबसे प्राचीन भूखंड है। तो इसमें आपको ध्यान रखना है, अगर सबसे प्राचीन भूखंड पूछे तो कनेडियन शील्ड यानी कि लारेशियन शील्ड बताएंगे, और पर्वत पूछे तो अल्पेशियन पर्वत इस महाद्वीप का सबसे प्राचीन पर्वत है। ठीक है, ये जरूर परीक्षा में पूछते हैं। अब ये अल्पेशियन पर्वत है, यहाँ एंथ्रेसाइट कोयला और बिटुमिनस कोयला का भंडार है। ये मानो कि सबसे ज़्यादा कोयला यहीं से अमेरिका निकालता है अल्पेशियन पर्वत से। और अल्पेशियन पर्वत के पूर्व में टेनेसी घाटी है जो जल विद्युत के लिए प्रसिद्ध है। पश्चिम में, इसके पश्चिम में टेनेसी घाटी है और पूर्व में जलप्रपात रेखा है, यानी कि झरने झरने हैं, प्रपात रेखा बोलते हैं उसको, और उससे भी जल विद्युत बहुत ज़्यादा पैदा होती है। तो कनाडा एक ऐसा देश है जिसके पास बॉक्साइट का उत्पादन नहीं होता है, लेकिन फिर भी ये क्या करता है, बॉक्साइट क्या है, एल्यूमिनियम का अयस्क है और उसका यहाँ उत्पादन नहीं होता है, फिर भी ये एल्यूमिनियम का उत्पादन करता है। किस आधार पर? सस्ती जल विद्युत के कारण, क्योंकि इन दोनों देशों की जो सस्ती जल विद्युत प्राप्त होती है इन दोनों देशों को, कनाडा और यूएसए को, वो टेनेसी घाटी है, नियाग्रा जलप्रपात है और ये जो प्रपात रेखा है इन्हीं से इनको मिलती है। ठीक है, ईरी और ओंटारियो नदी के बीच में जलप्रपात है जिसको नियाग्रा जलप्रपात कहते हैं, विश्व प्रसिद्ध जलप्रपात है। तो ये तो आपका था स्थलीय आकृतियाँ। और अब हम अमेरिका महाद्वीप के मैप के आधार पर इसके स्थलीय विशेषताओं के बारे में अध्ययन करेंगे।
इस महाद्वीप का सबसे प्राचीन भूखंड जो है वो कनेडियन शील्ड है, लारेशियन शील्ड जिसको बोलते हैं, ये ज़रूर ध्यान रखना है। देखो अब विश्व का सबसे बड़ा नेशनल पार्क जो है वो है वुड बफेलो नेशनल पार्क जो कनाडा में है, ठीक है। और विश्व का सबसे बड़ा गीजर जो मिलता है यानी कि गर्म पानी का स्रोत जो है वो है येलो स्टोन पार्क में और वो है अमेरिका में। उसका गीजर का नाम ओल्ड फेथफुल सागर कहते हैं, नाम है उसका। यानी कि दुनिया का सबसे बड़ा पार्क तो है Wood Buffalo National Park Canada, ठीक है। और विश्व का सबसे बड़ा geyser Yellowstone park, Yellowstone park है यूएसए में, और उसमें ओल्ड फेथफुल सागर नाम का एक गीजर है जो दुनिया का सबसे बड़ा गीजर है, जो गर्म पानी का स्रोत है। इस यूएसए का एक सिएटल शहर है, वो है वायुयान उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। और दक्षिणी पिट्सबर्ग जो कहते हैं वो बर्गी, बर्मिंघम को कहते हैं, जो अलबामा प्रांत में है। अलबामा प्रांत जो है ये देखो, ये नक्शे में दिख रहा है, ये है, इसको यूएसए का दक्षिणी पिट्सबर्ग कहते हैं। देखो आपको सबको पता है कि पिट्सबर्ग अमेरिका का एक शहर है जो लौह इस्पात के लिए प्रसिद्ध है। और यूएसए का दक्षिणी पिट्सबर्ग बर्मिंघम को कहते हैं जो अलबामा प्रांत में है। विश्व की रोटी की टोकरी रेड नदी की घाटी को कहते हैं जो यूएसए में है। और विश्व की लौह इस्पात की राजधानी पिट्सबर्ग को कहा जाता है। पिट्सबर्ग को जंग का कटोरा भी कहा जाता है, ठीक है। ये भी ग्रेट लेक के पास में ही है, ये ग्रेट लेक है आपकी, एक दिखा रखी है इस मैप में मैंने, ये है, ये ग्रेट लेक का क्षेत्र है, ये ये क्षेत्र है, ठीक है। और इसके पास ही ये लौह इस्पात राजधानी है। चांदी उत्पादन में इस महाद्वीप का एकाधिकार है। मैक्सिको सबसे अधिक चांदी उत्पादन करता है इस महाद्वीप की। विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी जो है वो मैक्सिको की खाड़ी है, जो यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है फ्लोरिडा के बगल में, ये दुनिया की सबसे बड़ी खाड़ी है। ग्वाटेमाला तीसरी सदी में ग्वाटेमाला था, उसमें तीसरी सदी में एक सभ्यता विकसित हुई थी जिसका नाम है माया सभ्यता। ये बहुत बार परीक्षा में पूछा गया सवाल है, माया सभ्यता।
ये ग्वाटेमाला जो हमने अमेरिका महाद्वीप का पूरा मैप देखा था तो उसमें नीचे नीचे था ग्वाटेमाला, जो मध्य अमेरिका में आता है। वहाँ पर माया सभ्यता पनपी थी सबसे पहले तीसरी सदी ईस्वी में। और इस महाद्वीप के मूल निवासी जो होते हैं उसके बारे में भी बहुत बार प्रश्न पूछा गया है। तो तीन जो जातियां हैं वो इस महाद्वीप की मूल जातियां हैं, रेड इंडियन, एक्सी एक्सकिमो और इन्यूट। ये तीन प्रजातियां हैं, जातियां हैं जो मूल निवासी हैं, रेड इंडियन, एक्सकिमो और इन्यूट, है ना। और एक्सकिमो है ये साइबेरियाई क्षेत्र में था पहले, और ये अलास्का होके अमेरिका में आए थे, बसे थे, और ये बर्फीले क्षेत्र में रहते हैं। और इनके घर को, जो बर्फ़ का घर होता है उनको इग्लू कहते हैं। उनका कुत्ता होता है एक गाड़ी खींचने के लिए जिसको रेडियर कहते हैं, और उसे कुत्ता गाड़ी को बोलते हैं स्लेज। ये नाव बनाते हैं सील मछली को मार के, उसकी खाल और हड्डियों से ये नाव बनाते हैं। उस नाव को ये कयाक कहते हैं, और इनका हथियार होता है हारपून, ठीक है। कनाडा का ज़्यादातर भाग जो है वो हिमाच्छादित रहता है और इसीलिए वहाँ जनशून्य है। इस महाद्वीप में पिचासी प्रतिशत जनसंख्या जो है पूर्वी भाग में रहती है, यानी कि 100 डिग्री पश्चिमी देशांतर के पूर्वी भाग में रहती है, ठीक है। 100 डिग्री पश्चिमी देशांतर के पूर्वी भाग में रहती है, ठीक है। तो आपसे परीक्षा में ये पूछे कि इस महाद्वीप का सबसे घनी आबादी का क्षेत्र कौन सा है, तो ग्रेट लेक का क्षेत्र है, ग्रेट लेक का क्षेत्र और सेंट लॉरेंस नदी का क्षेत्र, जो ये ग्रेट लेक के ऊपर ये यहाँ से जाती है सेंट लॉरेंस नदी, ये क्षेत्र, यानी कि ये प्रशांत महासागर की तरफ ये जो क्षेत्र है ना, ये ये क्षेत्र है, ये घनी आबादी का क्षेत्र है, ठीक है। तो तीन क्षेत्र हैं, ग्रेट लेक का क्षेत्र, सेंट लॉरेंस का क्षेत्र और अटलांटिक तट का क्षेत्र, यानी कि 100 डिग्री जो देशांतर निकलती है उसके पूर्वी भाग में ज़्यादातर जनसंख्या रहती है। देखो मिसिसिपी, मिसौरी नदियां हैं। मिसिसिपी इस देश की प्रमुख नदी है और इसकी जो सहायक नदी है, प्रमुख सहायक नदी, वो मिसौरी नदी है, और इसीलिए इनको दोनों को साथ में नाम लेते हैं दोनों का। ये मिसिसिपी पक्षीपाद डेल्टा का निर्माण करती है और ये मैक्सिको की खाड़ी में गिरती है।
ये मेक्सिको की खाड़ी में गिरती है और इसका जो क्षेत्र है वो काफ़ी उपजाऊ क्षेत्र है और इस क्षेत्र में कपास की खेती होती है। ये कपास की पेटी इसी का जो बेसिन है वो मानी जाती है। तो मिसिसिपी, मिसौरी दो नदियाँ अमेरिका की प्रमुख नदियाँ हैं और कोलोराडो नदी विश्व की सबसे गहरी ग्रैंड कैनियन का निर्माण करती है और उस पर दो बांध बने हुए होते हैं। कोलोराडो नदी भी यहीं पर अमेरिका में बहती है और उस पर दो बांध हैं, डेबर और बाउल्डर। ठीक है, कोलंबिया पर अमेरिका में ग्रैंड कुली बांध बनाया गया है कोलंबिया नदी में। विद्युत उत्पादन में तीन प्रमुख क्षेत्र हैं अमेरिका के, एक तो ईरी और ओंटारियो के बीच में नियाग्रा जलप्रपात है और टेनेसी घाटी जो पश्चिमी अल्पेशियन में टेनेसी घाटी है वो पश्चिमी अल्पेशियन में है। बहुत बार प्रश्न पूछते हैं, पश्चिमी और पूर्वी में ही ये, ये भ्रम हो जाता है। तो टेनेसी घाटी से भी विद्युत उत्पादन करता है और प्रपात रेखा अल्पेशियन पर्वत के पूर्वी भाग में है। परपा ये अल्पेशियन पर्वत है, है ना, इसके पश्चिमी भाग में तो है टेनेसी घाटी और इधर है पूर्वी भाग में है प्रपात रेखा। ये ध्यान रखना क्योंकि पूर्वी और पश्चिमी में ही एग्जामिनर उलझा देता है। ठीक है, तो ये तीन क्षेत्र हैं। देखो अलास्का का क्षेत्र जो है इसका, इसमें मैप में मैंने दिखाया नहीं क्योंकि वो पूरा कनाडा बीच में आ जाता है और फिर ऊपर अलास्का आता है। तो अलास्का का दक्षिणी भाग सर्दियों में हिमयुक्त रहता है। क्यों? क्यों क्यों वहाँ जमता नहीं है वो। और जबकि इसी जिस अक्षांश पर अलास्का है उसी अक्षांश के ऊपर सेंट लॉरेंस नदी का मुहाना है, लेकिन अलास्का हिमयुक्त रहता है, मुक्त रहता है, हिम नहीं जमती है वहाँ पे, और सेंट लॉरेंस नदी का मुहाना जम जाता है। क्यों जम जाता है? क्योंकि उत्तरी प्रशांत प्रवाह जो गर्म है वो अलास्का में बहता है, यानी कि गर्म धारा बहती है उधर, तो अलास्का सर्दियों में भी हिम से मुक्त रहता है। जबकि लेब्राडोर की धारा जो है वो ठंडी धारा है और लेब्राडोर की धारा ठंडी होने के कारण वो क्या कर देती है, इस क्षेत्र को ठंड से ग्रसित कर देती है, यानी कि बहुत ज़्यादा ठंड बढ़ा देती है। तो सेंट लॉरेंस नदी का मुहाना जो है वो जम जाता है। यहाँ है सेंट लॉरेंस नदी का मुहाना यहाँ पे, और वो जम जाता है। और इसी अक्षांश पर अलास्का है, जबकि अलास्का में, ठीक है, चीनी का कटोरा क्यूबा को कहा जाता है क्योंकि वहाँ पर गन्ना बहुत पैदा होता है। इस मैप में आपको क्यूबा दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन मैंने उत्तरी अमेरिका का महाद्वीप का जो मैप दिखाया था उसमें आपको क्यूबा बहुत अच्छे से समझाया था कि ये मध्य अमेरिकी देशों में नहीं आता है क्यूबा, किसमें आता है? कैरिबियन सागर में जो द्वीप समूह है, पश्चिमी द्वीप समूह या वेस्ट इंडीज जिसको बोलते हैं, उसमें क्यूबा आता है। और क्यूबा जो है वो गन्ना बहुत पैदा करता है, इसलिए उसको चीनी का कटोरा कहा जाता है। और उसके पास में ही जमैका है, जो यूसेन बोल्ट था, जमैका का ही है, वो धावक है। जमैका केला उत्पादन में अग्रणी देश है। और कौवा जो इस महाद्वीप में पैदा होता है वो मैक्सिको के तट पर पैदा किया जाता है, ठीक है। हाँ देखो, तांबा जो है यहाँ मोंटाना राज्य में एक खान है, बुट्टे की खान, वहाँ से तांबा उत्पादित किया जाता है। ये बुट्टे की खान जो है विश्व की सबसे बड़ी तांबे की खान है और बृहत्तम निक्षेप है यहाँ तांबा के। तो इसको संपन्न पहाड़ी, तांबा की दृष्टि से संपन्न पहाड़ी कहा जाता है। कोयला यहाँ एंथ्रेसाइट और बिटुमिनस उच्च कोटि का कोयला अल्पेशियन पर्वत से निकाला जाता है। यहाँ पे है अल्पेशियन पर्वत, उसमें से एंथ्रेसाइट और बिटुमिनस कोयला निकाला जाता है, जो उच्च कोटि का कोयला होता है। लोहा जो होता है वो सुपीरियर झील के पास का क्षेत्र है जो है, और सुपीरियर झील यहाँ पे है, ठीक है। सुपीरियर झील के पास लोहा निकाला जाता है, जो एक रेंज है, पर्वत श्रेणी है, मोसाम्बी, मौसम्बी रेंज है यहाँ पे, उसमें लोहा उच्च कोटि का लोहा निकाला जाता है। सोना यहाँ पर ओंटारियो से निकाला जाता है। यहाँ की सबसे बड़ी सोने की खान है ओंटारियो में। तेल यूएसए में पेंसिल्वेनिया में, पेंसिल्वेनिया में पहला कुआं यहाँ पे खोदा गया था तेल का, ठीक है। अठारह सौ उनसठ में ही खोदा गया था। अठारह सौ सत्तावन में तो अपने यहाँ तो क्रांति चल रही थी, उस समय तो इन्होंने क्या कर लिया था, तेल का कुआँ खोद लिया था, ठीक है। तो तेल के उत्पादन में भी यूएसए अग्रणी देश है। मुख्य रूप से तेल क्षेत्र के इसके हैं मध्यवर्ती निम्न भूमियाँ जो यहाँ पर ग्रेट लेक के इधर हैं, और मैक्सिको की खाड़ी, ये क्षेत्र जो है ये तट तट पर यहाँ पर ये तेल निकाला जाता है। रॉक फास्फेट भी काफ़ी निकालता है यूएसए, सर्वाधिक रॉक फास्फेट का उत्खनन ये अकेला देश करता है।
यूएसए का सबसे बड़ा औद्योगिक प्रदेश जो है मिसिसिपी मिसौरी नदी से, मिसिसिपी मिसौरी नदी से अटलांटिक तट तक का ये ये जो क्षेत्र है, ये मिसिसिपी मिसौरी नदी के क्षेत्र में विश्व का सबसे बड़ा औद्योगिक प्रदेश है। मोटर गाड़ियाँ यूएसए में डेट्रॉइट में बनाई जाती हैं। विश्व में सबसे अधिक मोटर गाड़ियाँ यहीं पर बनती हैं डेट्रॉइट में। यूएसए की तीन बड़ी कंपनियाँ हैं, जनरल मोटर्स, फोर्ड और क्रिसलर, है ना। ये तीनों यहीं पर हैं, डेट्रॉइट में ही अपनी कंपनियाँ स्थापित कर रखी हैं इन्होंने। सिंथेटिक रबड़ और टायर बनाने में एक्रोन, एक्रोन नामक शहर है, वो प्रसिद्ध है इसका। फिल्म उद्योग यहाँ कैलिफोर्निया में, कैलिफोर्निया में लॉस एंजलिस नगर है जो विश्व प्रसिद्ध है। यहीं पर हॉलीवुड है, फिल्म उद्योग भी यहीं पर है और यहीं पर डिब्बा बंद फलों के लिए जाना जाता है यही स्थान, और निर्यात केंद्र भी यही है लॉस एंजलिस नगर, जो फिल्म और डिब्बा बंद फलों के लिए प्रसिद्ध है। सान फ्रांसिस्को यहीं पर है, सान फ्रांसिस्को, और ये सिलिकॉन वैली है, यहाँ पर सॉफ्टवेयर और कंप्यूटर उद्योग के लिए ये प्रसिद्ध है। नासा जो है वो फ्लोरिडा के, ये फ्लोरिडा है, और यहाँ पर केप कैनवेरल जो द्वीप है उस पर नासा का अंतरिक्ष केंद्र है। विश्व का सबसे बड़ा अजायब घर जो है वो न्यूयॉर्क में है, न्यूयॉर्क में है। और अमेरिकन नेचुरल हिस्ट्री जिसको कहते हैं, अजायब घर का नाम है अमेरिकन नेचुरल हिस्ट्री। न्यूयॉर्क जो है ये एक द्वीप पर बसा हुआ है, जैसे बम्बई द्वीप से साम्यता है इसकी। सबसे बड़ा नगर है, गगनचुंबी इमारतों के लिए प्रसिद्ध है ये न्यूयॉर्क, स्काई स्केपस के नाम से जाना जाता है। इसको बड़े सेब की यानी कि बिग एप्पल की संज्ञा भी दी जाती है, कहा जाता है। विश्व का सबसे व्यस्त जो वायुपतन है वो भी यहीं पर है, यहीं पर है, और वो नाम है उसका कैनेडी। ठीक है, न्यूयॉर्क की द्वीप स्थिति बम्बई जैसी मिलती जुलती है और इसको न्यूयॉर्क को नगरों का नगर भी कहा जाता है। अच्छा, अब देखो मांस उत्पादन का केंद्र यानी कि यूएसए का, संयुक्त राज्य अमेरिका का सबसे बड़ा मांस उत्पादन केंद्र जो है वो शिकागो है। कोलंबिया राज्य में वाशिंगटन डीसी है, यूएसए की राजधानी है। विश्व की सबसे बड़ी दूरबीन परियोजना टीएमटी हवाई राज्य में, हवाई राज्य इस मैप में आपको दिखा नहीं रखे हैं मैंने, वहाँ पर विश्व की सबसे बड़ी दूरबीन बनाई जा रही है। विश्व में सबसे बड़ा रेत का किला जो बनाया है वो मियामी शहर में बनाया गया है और उसका नाम रखा है लालादून, ठीक है। यहीं पर अंडरग्राउंड पार्क भी बनाया गया है अमेरिका में, जो विश्व का सबसे बड़ा अंडरग्राउंड पार्क है। विश्व का सबसे बड़ा समुद्री संरक्षित क्षेत्र भी यूएसए में है, ये भी ध्यान में रखने की बात है। उसका नाम तो बहुत अटपटा है, लेकिन ये याद रखना है कि विश्व का सबसे बड़ा समुद्री संरक्षित क्षेत्र कहाँ है, तो यूएसए में है। यूएसए के दक्षिणी पूर्वी भाग में मैक्सिको की खाड़ी में चक्रवात आते रहते हैं, यहाँ पे यहाँ पे चक्रवात आते रहते हैं। उन चक्रवातों का नाम हरिकेन और टोर्नेडो है, जो आंतरिक भागों में, अमेरिका के आंतरिक भागों में इन्हीं चक्रवातों से वर्षा हो पाती है, नहीं तो ये एकदम सूखे रह जाते हैं, ठीक है। और अटलांटा एक प्रांत है यहाँ पे, वहाँ हमारे कोका कोला का निर्माण हुआ था, मतलब जन्मभूमि थी कोका कोला की। कोका कोला की जन्मभूमि पूछे तो अटलांटा थी, ठीक है। अब हम थोड़ा कनाडा के बारे में भी देख लेते हैं। तो ये देखो आपके सामने कनाडा का मैप है, और कनाडा रूस के बाद दूसरा बड़ा देश है दुनिया में, और यूएसए के बाद के साथ इसकी जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है वो विश्व की सबसे बड़ी भूसीमा है, यानी कि उनचास डिग्री उत्तरी अक्षांश के ऊपर जो इनकी दोनों देशों की सीमा है वो विश्व की सबसे बड़ी भूसीमा है, ठीक है। तो इसको कनाडा को तीन प्राकृतिक भागों में बांटा जा सकता है। एक तो कनाडियन सील जो ये मैक्सिको की खाड़ी के, हडसन की खाड़ी के, सॉरी हडसन की खाड़ी के इधर है, ये जो है क्षेत्र, ये कनाडियन सील यानी लारेशियन का क्षेत्र है। और एक और है आंतरिक मैदान, प्रेरी मैदान, जो झीलों वाला क्षेत्र है, सुपीरियर झील, और वो है वो क्षेत्र इसमें आता है, जैसे ये है, ये क्षेत्र आता है, ठीक है। और कार्डिलेरा प्रदेश, जो कार्डिलेरा इसमें भी निकलता है, कार्डिलेरा का। तो ये तीन भौतिक प्रदेश हैं। कनाडियन शील्ड जो है प्राचीन पठारी क्षेत्र है, इसकी उत्तरी सीमा जो है, उत्तरी भाग जो है हमेशा हिमाच्छादित रहता है। यहाँ पर कनाडियन शील्ड के ऊपर कई झीलें हैं, जैसे ये हैं, कई झीलें हैं, विनीपेग है, ग्रेट स्लेव है, यहाँ पर अनेक झीलें बनी हुई हैं जो हिमानी के हिमोड से बनी हैं, यानी कि हिमानी के निक्षेप से बनी हैं, और उनका क्रम भी बताएंगे।
ठीक है, कनाडियन शील्ड के दक्षिण भाग में शंकुधारी वन पाए जाते हैं। कनाडियन शील्ड के दक्षिण भाग में यहाँ पर शंकुधारी वन पाए जाते हैं। शील्ड के दक्षिण पूर्व में ग्रेट लेक और सेंट लॉरेंस नदी का क्षेत्र है। सेंट लॉरेंस नदी इधर है और ये ग्रेट लेक है, तो यहाँ पर ये क्षेत्र है इसका। निम्न भूमि का क्षेत्र है ये। आंतरिक मैदान, इसमें प्रेरी का मैदान भी आ जाता है जो गेहूं के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। टोरंटो कनाडा का सबसे बड़ा नगर है और जबकि इसकी राजधानी जो है वो टोरंटो नहीं है, इसकी राजधानी ओटावा है, ठीक है। लेकिन पहली बार ऐसा होता है कि जनसंख्या अधिक राजधानी में नहीं है। कनाडा का बर्मिंघम हैमिल्टन को बोलते हैं, कनाडा का डेट्रॉइट विंडसर को बोलते हैं। यानी कि गाड़ी, मोटर गाड़ियाँ विंडसर में बनाई जाती हैं और लोहा इस्पात निकाला जाता है हैमिल्टन शहर में। कनाडा में शंकुधारी और वन पाए जाते हैं जिनको टैगा वन कहते हैं। कनाडा के 40 प्रतिशत भाग पर ये टैगा या शंकुधारी वन पाए जाते हैं। इन वनों से ये लगभग 20-25 परसेंट दुनिया की मुलायम लकड़ी कट काटता है और जिनसे कागज़, लुगदी और रेशा बनाता है। तो ये जो मुलायम लकड़ी है इसमें भी कनाडा का प्रथम स्थान ही मानो, यानी कि अग्रणी देश है। कनाडा में लकड़ी काटने वालों को क्या कहा जाता है? लंबरजैक कहा जाता है, ठीक है। कनाडा के जंगलों में आग लग जाती है, अक्सर आग लग जाती है, जो ब्रिटिश कोलंबिया, सस्केवाच, वे, वैंकूवर, ये जो प्रांत हैं इसके, इनमें अक्सर आग लग जाती है। टीवी पे खबरों में हम सुनते हैं। तो ब्रिटिश कोलंबिया और सस्केचवाच और वैंकूवर में आग लगी ही रहती है हमेशा। अखबारी अखबारी कागज़ के उत्पादन में भी कनाडा का अच्छा खासा दबदबा है। वैसे प्रथम स्थान चीन का है, कनाडा का नहीं है अखबारी कागज़ के निर्माण में, लेकिन इसकी भी अग्रणी भूमिका है, मतलब अच्छा खासा दबदबा है इस क्षेत्र में। कनाडा में कागज़ उद्योग केंद्रित कठे कहाँ पे है? मार्टियल क्षेत्र में है। मार्टियल क्षेत्र में कनाडा का कागज़ उद्योग केंद्रित है, ठीक है। कनाडा गेहूं निर्यात में भी अग्रणी देश है। रेड बेसिन जो है उसमें विनिपेग नगर है, जो विश्व में गेहूं मंडी के नाम से जाना जाता है, विनीपेग नगर, ठीक है। चुकंदर की खेती के लिए भी कनाडा प्रसिद्ध है। सेब के बड़े बड़े बागान हैं इसमें, नोवा स्कोशिया में, इधर नोवा स्कोशिया है ये, इसमें बड़े बड़े बागान हैं। दुधारू गायें पाली जाती हैं ग्रेट लेक क्षेत्र में और सेंट लॉरेंस नदी के आसपास पाली जाती हैं दुधारू गायें।
न्यू फाउंडलैंड और नोवा स्कोशिया यहाँ पे ये जो है, यहाँ पर मछली पकड़ने का काम बहुत होता है, क्योंकि यहाँ पर ठंडी लेब्राडोर धारा आती है और ये जो गल्फ स्ट्रीम की गर्म धारा आती है, तो ये दोनों टकराती हैं, तो यहाँ पलवन की पलवक की उत्पत्ति होती है, जो मछलियों का भोजन होता है, तो यहाँ पर मछली पालन होता है। ठीक है, कनाडा यूरेनियम का भी सबसे बड़ा उत्पादक और यहाँ निर्यातक है। यहाँ पर कनाडा में सोना ओंटारियो में निकाला जाता है, ओंटारियो में निकाला जाता है सोना। चांदी डाउसन सिटी यानी यूकोन में निकाली जाती है, चांदी यहाँ पे निकाली जाती है यूकोन में। लोहा अयस्क का सबसे बड़ा निक्षेप जो है वो क्यूबेक और ये मैंने लेब्राडोर लिख रखा है, आपको साफ दिखाई नहीं दे रहा है, इसके बीच में पट्टी है यहाँ पे, इन दोनों के बीच में, वहाँ से लोहा अयस्क के निक्षेप हैं, वहाँ से ही लोहा निकाला जाता है। कोबाल्ट निकल का भी विश्व में बड़ा उत्पादक देश है। ओंटारियो प्रांत में कोबाल्ट और निकल निकाला जाता है। सडबरी खान जो है वो बृहत निक्षेप के लिए जानी जाती है, निकल के लिए सडबरी की खान। विश्व में सबसे अधिक सीसा जस्ता का निक्षेप ब्रिटिश कोलंबिया में है। यहाँ पे ये ब्रिटिश कोलंबिया है, दुनिया का सबसे अधिक निक्षेप लिए बैठा है ये। सीसा जस्ता एक साथ मिलता है, हमेशा ही एक साथ मिलता है, इसलिए उनको जुड़वा खनिज कहा जाता है। कनाडा में गैस और तेल अल्बर्टा प्रांत में निकलता है, अल्बर्टा प्रांत में। ठीक है, जल विद्युत कनाडा और यूएसए का प्रमुख स्रोत है, ये मैंने पहले भी बताया था उसमें। तो यहाँ भी नियाग्रा जलप्रपात से काफ़ी जल विद्युत का निर्माण करता है कनाडा। कनाडा में दो पार महाद्वीपीय रेल मार्ग हैं, इनके बारे में परीक्षा में बहुत बार पूछते हैं। दो पार महाद्वीपीय मतलब महाद्वीप को पार करके चले जाते हैं, ऐसे रेल मार्ग हैं। एक का नाम है ट्रांस कनाडियन पैसिफिक रेल मार्ग, जो वैंकूवर से यहाँ से शुरू होता है और ये रेल मार्ग आता है कहाँ तक, न्यू ब्रंसविक सेंट जोन्स तक, यहाँ तक। ठीक है, ये एक number trans Canadian Pacific rail मार्ग है। और दूसरा है कनाडियन राष्ट्रीय रेल मार्ग, जो ब्रिटिश कोलंबिया से शुरू होता है और नोवा स्कोशिया यहाँ पर अटलांटिक महासागर के तट तक आता है। ये दो पार महाद्वीपीय रेल मार्ग हैं। और ट्रांस कनाडा हाईवे भी है, एक सड़क है जो प्रशांत महासागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ती है। वो सेंट लॉरेंस की घाटी और ग्रेट लेक से होते हुए निकलती है। सेंट लॉरेंस की घाटी और ग्रेट लेक से होकर निकलती है और ये औद्योगिक क्षेत्र से होकर निकलती है। ठीक है, तो ये तीनों ही रेल मार्ग दोनों और एक सड़क मार्ग ये आपस में पूर्व से पश्चिम है। ठीक है, कनाडा के उत्तरी भागों में बर्फ पर फिसलने के लिए वायुयान बनाए जाते हैं, बर्फ़ पर फिसल जाते हैं वो, उनको स्की वायुयान कहा जाता है। ठीक है, क्यूबेक प्रांत है, क्यूबेक प्रांत जो फ्रेंच भाषी प्रांत है और इसको देश के अंदर देश का दर्जा प्राप्त है। ठीक है, और कनाडा में एक बात और है कि इसमें तीसरी संसदीय भाषा पंजाबी को शामिल करने का प्रस्ताव अभी चल रहा है। पंजाबी बहुल लोग कनाडा में बहुत ज़्यादा हैं, ये भी एग्जाम का महत्वपूर्ण सवाल बनता है कि कौन से देश में पंजाबी सबसे ज़्यादा प्रवासी रहते हैं, तो कनाडा में रहते हैं और कनाडा की संसद की तीसरी भाषा पंजाबी को मानने का प्रस्ताव चल रहा है। तो ये था आपका उत्तरी अमेरिका महाद्वीप, और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।